Vijayanagar साम्राज्य की बात करें तो विजयनगर साम्राज्य की स्थापना 1336 में हुआ था। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुआ था? 1336 में। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हरिहर हरिहर एवं बुक्का नामक दो भाई ने किया था। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हरिहर एवं बुक्का नामक दो भाई ने किया था। कब किया था? 1336 में। विजयनगर का अगर मूल अर्थ देखा जाए, विजयनगर, ये जो विजयनगर है, इसका मूल अर्थ क्या है? विजय का शहर। मूल अर्थ, इसका शाब्दिक अर्थ क्या होगा? इसका जो मूल अर्थ होगा वो विजय का शहर। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हरिहर और एवं बुक्का नामक दो भाइयों ने 1336 ईस्वी में किया था। विजयनगर साम्राज्य का मूल अर्थ क्या होता है? विजय का शहर। देखिए इसी में आगे है, हरिहर एवं बुक्का ने विजयनगर की स्थापना विद्यारण्य संत से आशीर्वाद से प्राप्त कर की थी। इन्हीं के एक गुरुजी हुआ करते थे जिसका नाम है विद्यारण्य। विद्या, विद्यारण्य। इसी विद्यारण्य संत, इसी विद्यानंद विद्यारण्य संत से इन्होंने आशीर्वाद लिया, हरिहर एवं बुक्का दोनों भाइयों ने। उसके बाद विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की। अगर यहाँ पे प्रश्न एक ये भी बनेगा कि विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक हरिहर एवं बुक्का जो दो भाई थे, इनके गुरुजी का क्या नाम था? विद्यारण्य संत। इन्हीं से आशीर्वाद लिया हरिहर एवं बुक्का ने और उसके बाद विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किया था। विजयनगर साम्राज्य जो है दक्षिण भारत का ये साम्राज्य था। ये किस एरिया का है? दक्षिण भारत का। अच्छा, विजयनगर साम्राज्य की बात करें, वर्तमान में ये किस राज्य के अंदर है? वर्तमान की बात करें तो वर्तमान में ये कर्नाटका राज्य के अंदर। किस राज्य के अंदर है? कर्नाटक। और वर्तमान में कर्नाटक में है। कर्नाटक के अंदर एक नवीनतम जिला भी बना है, नवीनतम जिला, और ये जिला कौन सा बना है? विजयनगर। ध्यान रखिएगा। विजयनगर साम्राज्य तो 1336 ईस्वी का है, लेकिन वर्तमान समय में ये किस राज्य का अंदर है? कर्नाटक के अंदर है। और कर्नाटक का नवीनतम जिला कौन सा है? विजयनगर। ये आधुनिक भारत की अभी हाल फिलहाल की बात है। और ये जो है मध्यकालीन भारत के अंदर आता है विजयनगर साम्राज्य। ठीक है, इसके आगे देखते हैं, हरिहर एवं बुक्का ने अपने माता पिता संगम के नाम पर संगम राजवंश की स्थापना की थी। कहाँ तक ये तो आप एडजस्ट कीजिए ना,
तो होगा ही नहीं।
होगा वहां से ना, हाथ इधर उधर कीजिएगा तब ना होगा।
अरे तेरे।
चमकता बीच लाल लिखे ना।
अच्छा ठीक है, अब छोड़िए। विजयनगर क्या है देखिए, हरिहर एवं बुक्का ने विजयनगर की स्थापना विद्यारण्य संत से आशीर्वाद से किया था। हरिहर एवं बुक्का ने अपने पिता संगम के नाम पर संगम साम्राज्य की स्थापना किया था। उनके पिताजी का नाम था संगम, इसलिए उसने एक नया, एक और राजवंश चलाया था जिसका नाम है संगम राजवंश। याद रखिएगा, संगम राजवंश की स्थापना किसने किया था? विजयनगर साम्राज्य के अंदर किसने किया था? हरिहर एवं बुक्का ने। इसको अंडरलाइन कीजिए, नोट डाउन करते चलिएगा। हरिहर और बुक्का ने एक नए राजवंश की स्थापना किया था जिसका नाम है संगम राजवंश। विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हम्पी थी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हम्पी। विजयनगर साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? हम्पी। विजयनगर साम्राज्य के खंडहर तुंगभद्रा नदी के किनारे स्थित है। इसकी राजभाषा तेलुगु है। देखिए कभी कभी परीक्षा में यह भी पूछा गया, विजयनगर साम्राज्य की जो राजधानी है हम्पी किस नदी के किनारे है? तुंगभद्रा नदी के किनारे। विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हम्पी किस नदी के किनारे है? तुंगभद्रा नदी के किनारे है। और ये जो खंडहर है, यहाँ की जो राजकीय भाषा हुआ करता था, क्या हुआ करता था? तेलुगु। विजयनगर साम्राज्य की राजकीय भाषा क्या था? तेलुगु। विजयनगर साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? हम्पी। अगला पॉइंट देखते हैं क्या है। हरिहर एवं बुक्का पहले वारंगल के काकतीय शासक प्रताप रुद्रदेव के सामंत थे। विजयनगर साम्राज्य पर क्रमशः निम्न वंशों का शासन किया, शासन किया गया। विजयनगर साम्राज्य के अंदर में कई राजवंशों ने शासन किया है। पहला वंश जो था वो संगम था, उसके बाद सुलुभ हुआ, तुलुभ हुआ और आरविडु वंश हुआ। विजयनगर साम्राज्य के अंदर कई वंशों ने शासन किया था। इसी क्रम में सबसे पहला राजवंश की बात करें तो कौन सा वंश था? संगम वंश, उसके बाद सलूब वंश, उसके बाद तुलुब वंश, उसके बाद आरविडु वंश। ध्यान रखेंगे विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक जो थे हरिहर और बुक्का, वो किसके सामंत थे? प्रताप रुद्रदेव के। वारंगल का एक शासक हुआ करता था जिसका नाम है प्रताप रुद्रदेव। विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक हरिहर एवं बुक्का, हाँ, वारंगल का एक शासक यानी राजा हुआ करता था जिसका नाम है प्रताप रुद्रदेव। इसी रुद्रदेव के यहाँ ये सामंत थे, यानी सामंत का मतलब होता है कि इन्होंने इसके यहाँ नौकरी किया करते थे। इस राजा के यहाँ प्रताप रुद्रदेव। बाद में इन्होंने अपने पिता के नाम से विजयनगर साम्राज्य में एक वंश चलाया जिसका क्या नाम पड़ा? संगम वंश। अब विजयनगर साम्राज्य में पहला वंश था संगम वंश, उसके बाद कौन सा वंश आया? सलूब वंश, उसके बाद तुलुब वंश, उसके बाद आरविडु वंश, उसके बाद कौन सा वंश आया? आरविडु वंश। उसी के आगे देखते हैं, बुक्का प्रथम ने वेद मार्ग प्रतिष्ठापक, बुक्का प्रथम ने वेद मार्ग प्रतिपाठक की उपाधि धारण की थी। नेक्स्ट है हरिहर दो, हरिहर द्वितीय ने संगम शासकों में सबसे पहले महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी। डबल लाइन कीजिए मेरे भाई, आप लोगों को हम पढ़ाए हैं पूरे भारतीय इतिहास में ऐसे चौदह शासक हुए जिन्होंने महाराजा धीराज की उपाधि धारण किया था। भारतीय इतिहास में चौदह शासक हुए जिसने महाराजा धीराज की उपाधि धारण किया था। और वहीं पर अगर हम लोग विजयनगर साम्राज्य में बात करें कि महाराजा धीराज की उपाधि धारण किसने किया था, तो हरिहर दो द्वितीय ने। हरिहर द्वितीय ने विजयनगर साम्राज्य के अंदर पहले शासक बने ये जिसने कि महाराजा धीराज की उपाधि धारण किया था। ध्यान में रखना है। अगला है इटली का यात्री निकोलो कॉन्टी विजयनगर की यात्रा पर देवराय प्रथम के शासनकाल में आया है, आए थे। ये भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। इटली का एक यात्री था जिसका नाम है निकोलो कॉन्टी। इटली यात्री निकोलो कॉन्टी विजयनगर की यात्रा पर देवराय प्रथम के शासनकाल में भारत आया था। ध्यान रहेगा। इटली यात्री निकोलो कॉन्टी किस देश के रहने वाले थे? इटली का रहने वाला था। इटली की राजधानी कहाँ है? इटली की राजधानी रोम है। और रोम किस नदी के किनारे? टाइबर नदी के किनारे। ये भी ध्यान रखना है। यही इटली का एक व्यक्ति था जिसका नाम है निकोलो कॉन्टी, और ये निकोलो कॉन्टी जो है विजयनगर साम्राज्य में देवराय प्रथम के शासनकाल में आया था। ध्यान रखिएगा, निकोलो कॉन्टी जो इटली का यात्री था विजयनगर साम्राज्य में किसके शासनकाल में भारत आया था? देवराय प्रथम के शासनकाल में भारत आया था। आगे देखते हैं, देवराय प्रथम ने तुंगभद्रा नदी पर एक बांध बनवाया ताकि जल की कमी दूर करने के लिए नगर में नह, नगर में नहरें ला सके। सिंचाई के लिए उसने हरिद्रा नदी पर भी बांध बनवाया। क्या कहा? देवराय प्रथम ने तुंगभद्रा नदी पर एक बांध बनवाया जिससे क्या हो कि वहां के किसानों को सिंचाई के लिए उत्तम व्यवस्था हो सके, है ना। ध्यान रखिएगा, देवराय प्रथम ही शासक ऐसे शासक है जिसने तुंगभद्रा नदी पर बांध बनवाया। तुंगभद्रा नदी पर बांध बनवाने वाले शासक का क्या नाम है? देवराय प्रथम, जिससे क्या हो किसानों को सिंचाई करने में सहूलियत हो, इसके लिए बांध का निर्माण करवाया था किसने? देवराय प्रथम ने। किस नदी के ऊपर करवाया था? तुंगभद्रा नदी के ऊपर। आगे देखते हैं, संगम वंश का सबसे प्रतापी शासक देवराय द्वितीय था। इसे इमाडी देवराय भी कहा जाता है। संगम वंश का सबसे प्रतापी शासक कौन हुआ? देवराय द्वितीय। संगम वंश का जो सबसे प्रतापी शासक हुआ देवराय द्वितीय हुआ। संगम वंश का सबसे प्रतापी शासक कौन? देवराय द्वितीय। इसे इमाडी देवराय भी कहा जाता है। इमाडी देवराय किस शासक को कहा जाता है? इमाडी देवराय कहा जाता है देवराय द्वितीय को। आगे देखते हैं, फारसी राजदूत अब्दुल रज्जाक फारसी राजदूत, ये फा, फारस का राजदूत था अब्दुल रजाक, जो देवराय द्वितीय के शासनकाल में विजयनगर आया। इसके अनुसार विजयनगर में पुलिस वालों का वेतन वेश्यालय की आय से दी जाती थी। एक फारस का राजदूत था जिसका नाम है, फारस का राजदूत था जिसका नाम है अब्दुल रज्जाक। फारस का राजदूत अब्दुल रज्जाक भारत में किसके शासनकाल में आया? देवराय द्वितीय के शासनकाल में आया। इसके अनुसार इन्हीं का कथन है, इन्होंने ही कहा, इसके अनुसार ही विजयनगर के अंदर जो पुलिस वालों को वेतन दी जाती थी वो कहाँ से दी जाती थी? वेश्यालय से। ये हम नहीं कह रहे हैं, ये फारस का जो राजदूत था जिसका नाम है अब्दुल रज्जाक, ये भारत में किसके शासनकाल में आया था? विजयनगर साम्राज्य के अंदर देवराय द्वितीय के शासनकाल में आया था। किसके शासनकाल में? देवराय द्वितीय के शासनकाल में भारत आया और इन्होंने ये बात कही कि विजयनगर साम्राज्य के अंदर पुलिसों को जो वेतन दी जाती है ये वेतन वेश्यालय से दी जाती है। कहाँ से? वेश्यालय से। आगे देखते हैं, तेलुगु कवि श्रीनाथ कुछ दिनों तक देवराय द्वितीय के दरबार में थे। तेलुगु कवि तेलुगु कवि जिसका नाम है श्रीनाथ, तेलुगु कवि श्रीनाथ विजयनगर साम्राज्य के अंदर किस शासक के दरबार में रहते थे? देवराय द्वितीय के अंदर, द्वितीय के दरबार में। तेलुगु कवि श्रीनाथ कुछ दिनों तक देवराय द्वितीय के दरबार में रहे थे। आगे है फरिश्ता के अनुसार, फरिश्ता के अनुसार देवराय द्वितीय ने अपनी सेना में 2000 मुसलमानों को भर्ती कराया था एवं उन्हें जागीरें दी थी। फरिश्ता के अनुसार देवराय द्वितीय ने अपनी सेना में कितने कितने मुसलमानों को भर्ती कराया था? 2000। फरिश्ता के अनुसार देवराय द्वितीय ने अपनी सेना में 2000 मुसलमानों को भर्ती कराया था एवं उन्हें जागीरें दी थी। यानी कि विजयनगर साम्राज्य के अंदर जो सेना हुआ करते थे उसमें मुस्लिम सेना को भी शामिल किया गया था, 2000 सेना को। ये किसके समय में शामिल किया गया था? देवराज, देवराय द्वितीय के शासनकाल में। आगे देखते हैं, एक अभिलेख में देवराय द्वितीय को जग बेटकर, एक अभिलेख में देवराय द्वितीय को क्या कहा गया है? जग बेटकर यानी हाथियों का शिकारी कहा गया। जग बेटकर किसको कहते हैं? हाथियों का शिकारी। देवराय द्वितीय ने संस्कृत ग्रंथ महानाटक सुधानिधि एवं महासूत्र का भाष्य लिखा है। आगे है मल्लिकार्जुन को ग्रौढ़ देवराय भी कहा जाता है। मल्लिकार्जुन को क्या कहा जाता है? प्रौढ़ देवराय भी कहा जाता है। सालुव नरसिंह ने विजयनगर में दूसरे राजवंश सालुव की स्थापना 1506 ईस्वी में किया था। पॉज कीजिएगा। उनको प्रौढ़ देवराय भी कहा जाता है। सालुव नरसिंह ने विजयनगर में दूसरे राजवंश सालुव वंश, विजयनगर साम्राज्य में दूसरा वंश जो हुआ सालुव वंश, इसके संस्थापक कौन थे?
सालुव नरसिंह। विजयनगर साम्राज्य के अंदर दूसरा जो राजवंश हुआ उसका नाम है सालुव वंश। इसके संस्थापक कौन थे? नरसिंह, सालुव नरसिंह। आगे देखते हैं तुलुव वंश के संस्थापक वीर नरसिंह थे। तुलुव वंश के संस्थापक कौन थे? वीर नरसिंह। तुलुव वंश का सबसे महानतम शासक हुआ कृष्णदेव राय। कृष्णदेव राय को डिटेल से पढ़ना पड़ेगा। कृष्णदेव राय के ही दरबार में एक प्रसिद्ध हाँ इसका प्रजा में रहा करते थे जिसका नाम है तेनाली रमन, है ना, ध्यान रखेंगे। इसको रात भर क्या नदी के अंदर में खड़ा रहना पड़ा था जाड़े के समय में, उसकी कहानी है एक। तुलु वंश का महान शासक था कृष्णदेव राय। वह 8 अगस्त 1509 ईस्वी को शासक बना। तुलु वंश का सबसे महान शासक जो हुआ वो कौन है? कृष्णदेव। तुलु वंश का सबसे महानतम शासक कौन था? कृष्णदेव राय। वह 8 अगस्त 1509 ईस्वी को शासक बना। कब गद्दी पर बैठा वो? 1509 ईस्वी को। सालुव तिस्म कृष्णदेव राय का योग्य मंत्री एवं सेनापति था। सालुव तिस्मा सालुव तिस्मा कृष्णदेव राय का योग्य मंत्री एवं सेनापति था। बाबर ने अपनी आत्मकथा बाबरनामा में कृष्णदेव राय को भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक बताया। जिस समय भारत में मुगल वंश का संस्थापक स्थापना होगा और मुगल वंश के स्थापना करेगा बाबर ने, उस समय बाबर ने क्या बताया कृष्णदेव राय के बारे में कि विजयनगर साम्राज्य का सबसे महानतम जो शासक हुआ वो कौन हुआ? कृष्णदेव राय हुआ। ये किसने बताया? बाबर ने बताया है। बाबर ने कृष्णदेव राय के बारे में कहा है विजयनगर साम्राज्य में सबसे शक्तिशाली सबसे महान शासक कौन हुआ? कृष्णदेव राय। ये बात किसने कही है? मुगल वंश के संस्थापक बाबर ने कही है। कृष्णदेव राय के शासनकाल में पुर्तगाली यात्री डोमिंगोस पायस विजयनगर आया था। इसी कृष्णदेव राय के दरबार में एक पुर्तगाली यात्री जो था जिसका नाम है डोमी डोमिंगोस पायस, क्या नाम है? डोमिंगोस पायस विजयनगर आया था। कृष्णदेव राय के दरबार में तेलुगु साहित्य के आठ सर्वश्रेष्ठ कवि रहते थे जिन्हें अष्ट दिग्गज कहा जाता है। डबल लाइन कीजिए, स्टार कीजिए। कृष्णदेव राय के ही दरबार में आठ मंत्रियों का एक समूह हुआ करता था जिसके अंदर कितने मंत्री हुआ करते थे? आठ मंत्री, जिसे क्या कहा जाता है? अष्ट दिग्गज। क्या कहा जाता है? अष्ट दिग्गज। सुनो, हम बता रहे, ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं चंद्रगुप्त द्वितीय। चंद्रगुप्त द्वितीय भारतीय इतिहास में पहले शासक हुए जिसके अंदर की नवरत्न रहा करते थे। नौ लोगों का समूह था। सबसे पहली बार किसके शासनकाल में? चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में। उसके बाद अगर नवरत्न की बात करें तो मुगल वंश में अकबर के शासनकाल में थे।
मुगल वंश में किसके शासनकाल में नवरत्न थे? अकबर के शासनकाल में। आठ अलग अलग मंत्रियों का समूह था। आठ अलग अलग मंत्रियों का समूह था, जिसे अष्ट दिग्गज कहा गया। ये किसके दरबार में थे? कृष्ण देव राय के दरबार में। अष्ट दिग्गज किसके दरबार में रहा करते थे? कृष्ण देव राय। और शिवाजी के दरबार में अष्ट प्रधान रहा करते थे। तो चार क्वेश्चन बताएँ आप लोगों को, चारों ध्यान रखना है। भारतीय इतिहास में सबसे पहली बार नवरत्न किनके दरबार में? चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में। सबसे पहली बार चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में। फिर नवरत्न किसके दरबार में थे? अकबर के दरबार में। ये मुगल साम्राज्य की बात करें तो अकबर, है ना, नवरत्न। और उसके बाद अष्ट दिग्गज की बात करें तो अष्ट दिग्गज किसके दरबार में रहा करते थे? कृष्ण देव राय।
दिग्गज।
ठीक था, अष्ट दिग्गज कृष्ण देव राय। और अष्ट प्रधान की बात करें तो अष्ट प्रधान शिवाजी के दरबार में थे। ठीक है, आगे देखते हैं इसी में कृष्ण देव राय, कृष्ण देव राय ने तेलुगु में अमुक्त माल्यदा एवं संस्कृत में जाम्बवती कल्याणम की रचना की थी। स्टार लगाइए इसको भी। अमुक्त माल्यदा कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है। अमुक्त माल्यदा नामक पुस्तक की रचना किसने किया है? तो कृष्ण देव राय। ये संस, ये तेलुगु में किया है। अमुक्त माल्यदा किस भाषा में किया है? तेलुगु में। और हिंदी में बात करें, सॉरी हिंदी नहीं, संस्कृत में जाम्बवती, जाम्बवती और अमुक्त माल्यदा ये दोनों ग्रंथ की रचना किसने किया है? कृष्ण देव राय ने। आगे है पांडुरंग महामात्य की रचना तेनालीरामन कृष्ण तेनालीराम रामकृष्ण ने की थी। पांडुरंग महामात्य की रचना तेनालीरामन रामकृष्ण ने की थी। आगे है नागलपुर नामक नए नगर, नागलपुर नामक नए नगर हाजरा हजारा एवं विठल स्वामी मंदिर का निर्माण कृष्णदेव राय ने करवाया। इसको भी अंडरलाइन कीजिए। नागलपुर विजयनगर साम्राज्य के ही अंदर एक जगह है जिसका नाम है नागलपुर। इस नागलपुर के अंदर विठल स्वामी मंदिर का निर्माण किसने कराया था? कृष्णदेव राय ने। विठल स्वामी का मंदिर किस शासक ने कराया है? कृष्णदेव राय ने। कृष्णदेव राय की मृत्यु पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में हो गई। कृष्णदेव राय ने आंध्र भोज, अभिनव भोज, आंध्र पितामह आदि उपाधि धारण की। आंध्र भोज वाला एग्जाम में कई बार क्वेश्चन आ चुका है कि आंध्र भोज की उपाधि विजयनगर साम्राज्य में किस शासक ने धारण किया था? कृष्णदेव राय ने। आंध्र भोज, अभिनव भोज और आंध्र पितामह, ये तीनों उपाधि किसने धारण किया था? कृष्णदेव राय। कृष्णदेव राय विजयनगर साम्राज्य के अंदर सबसे महानतम शासक हुआ। अब आगे देखते हैं इसी में तुलु वंश का अंतिम शासक सदाशिव था। तुलु वंश का अंतिम शासक कौन था? सदाशिव।
राक्षसी तगड़ी यानी तालीकोटा यानी बन्नी हट्टी, जिसका युद्ध पंद्रह ईस्वी में हुआ। इस युद्ध के कारण विजयनगर का पतन हुआ। ध्यान रखिएगा, ये तीन, पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में एक युद्ध हुआ है जिसका नाम है राक्षसी तगड़ी। इसी का नाम है तालीकोटा भी और इसी का नाम है बन्नी हट्टी भी। एक युद्ध है और इसका तीन तीन नाम है। युद्ध एक ही है और इसका कितना नाम है? तीन नाम है। पहला है राक्षसी तगड़ी, तालीकोटा और बन्नी हट्टी। ये जो युद्ध हुआ ये 23 जनवरी पंद्रह ईस्वी को हुआ। ये युद्ध कब हुआ? 23 जनवरी पंद्रह को। इस युद्ध के कारण विजयनगर साम्राज्य का क्या पतन हो गया। इसी युद्ध में विजयनगर साम्राज्य का क्या हुआ? पतन हुआ। तालीकोटा का युद्ध कब हुआ? पंद्रह में। बन्नी हट्टी का युद्ध कब हुआ? पंद्रह में। राक्षसी तगड़ी का युद्ध कब हुआ? पंद्रह सौ ये तीनों एक ही युद्ध है। इसी युद्ध के बाद विजयनगर साम्राज्य का क्या हुआ? पतन हो गया। इस ये युद्ध कब हुआ था? पंद्रह सौ तेईस जनवरी पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी को। आगे देखते हैं, विजयनगर के विरुद्ध बने दक्षिण राज्यों का संघ में शामिल था बीजापुर, अहमदनगर, गोलकुंडा एवं बीदर। यानी विजयनगर साम्राज्य का ही ये अंग था। कौन सा? बीजापुर था, अहमद, अहमदनगर था, गोलकुंडा था और बीदर। ये सभी विजयनगर साम्राज्य का ही अंग था। इन सभी मोर्चे का नेतृत्व अली आदिल शाह कर रहा था और इन सभी जगह का जो नेतृत्व कर रहा था वो कौन कर रहा था? मोहम्मद आदिल शाह ने। विजयनगर साम्राज्य के अंदर जो जगह था बीजापुर, अहमदनगर, गोलकुंडा और बीदर, इन जगह पर किसने शासन क्या करता था? मोहम्मद आदिल शाह ने। आगे देखते हैं, तालीकोटा के युद्ध में विजयनगर का नेतृत्व राम राय ने कर रहा था। तालीकोटा का जिस समय युद्ध हो रहा था पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में, वो विजयनगर साम्राज्य का इसमें नेतृत्व किसने कर रहा था? राम राय ने। विजयनगर में राजाओं और बहमनी के सुल्तान के हित तीन अलग अलग क्षेत्रों में आपस टकराए थे। तुंगभद्रा के दुआब में कृष्णा, गोदावरी के कछार में और मराठा वा, वाड़ा प्रदेश में है। देखिए आगे है, तालीकोटा के युद्ध में सदाशिव ने तिरुमल के सहयोग से पेनकोंडा को राजधानी बनाकर शासन करना प्रारंभ किया। तालीकोटा के युद्ध के बाद सदाशिव ने क्या किया? तिरुमल के सहयोग से, तिरुमल एक शासक था, तिरुमल के सहयोग से पेनकोंडा को राजधानी बनाकर शासन करना शुरू कर दिया। आगे देखते हैं, विजयनगर के चौथे राजवंश जिसका नाम है आरवीडु वंश। विजयनगर का अंतिम जो शासक हुआ, अंतिम जो वंश चला वो उसका नाम है आरवीडु। इसकी स्थापना तिरुमल ने सदाशिव के उपदस्थ कर पेनकुंडा में किया। आरवीडु वंश का अंतिम शासक रंगा तृतीय था। आगे देखते हैं, आरवीडु शासक वेंकट द्वितीय के शासनकाल में ही वेडेयार ने 1612 ईस्वी में मैसूर राज्य का स्थापना किया।
विजयनगर साम्राज्य की प्रशासनिक इकाई, विजयनगर साम्राज्य की बात करें तो इसकी प्रशासनिक इकाई जो थी इस प्रकार थी। सबसे पहले था घटते क्रम में, यानी कि सबसे बड़ा जो था उसको बोलते हैं प्रांत। विजयनगर साम्राज्य की प्रशासनिक इकाई की बात करें तो सबसे बड़ा जो था उसको क्या कहते थे? प्रांत कहते थे। उसके बाद कोट्टयम या वन, वनाडु जिसको जिला कहेंगे। उसके बाद नाडु, नाडु को कहते थे पचास ग्राम का समूह, पचास गांवों को मिला के एक समूह बनाया जाता था जिसे क्या कहा जाता था? नाडु। उसके बाद उर, उर कहा जाता था गांव को, हाँ, अलग अलग गांव को क्या कहा जाता था? उर। तो सबसे नीचे वाला जो भाग था उसको क्या कहते हैं? उर। एक बार फिर से देख लेते हैं, विजयनगर साम्राज्य में सबसे प्रशासनिक की दृष्टि से सबसे बड़ी इकाई क्या थी, जिसका नाम है प्रांत। इसी को क्या बोलते थे? मंडल। प्रांत किसको बोले? मंडल। फिर उसके बाद दूसरे स्थान पे कोट्टियम आया। कोट्टियम क्या हुआ? जिला। अभी का वो कोट्टियम क्या हुआ? जिला। उसके बाद नाडु, नाडु क्या हुआ? पच, पचास गांवों को मिला दिया तो एक नाडु बना। समझ में आया? और उसके बाद सबसे नीचे जो था उर था। उर किसको कहते थे? गांवों को। आगे देखते हैं, विजयनगर साम्राज्य के विजयनगर, विजयनगर कालीन सेना नायकों को नायक कहा जाता था। विजयनगर के अंदर जो सेना का जो नायक था उसको सेना नायक कहा जाता था। ये नायक प्रस्तुत वस्तुतः भूमा भूसामंत थे, जिसे राजा वेतन के बदले अथवा उसकी अधीनस्थ सेना के रख रखाव के लिए विशेष भूखंड देते था अथवा अमरेम कहलाता था। यानी कि ये जो सेना का नायक हुआ करता था उसको नगद वेतन के स्थान पे भूमि का खंड भी दिया जाता, भूखंड दिया जाता था। भूखंड समझते हैं ना, भूमि का टुकड़ा, ये भी उसको वेतन के रूप में दिया जाता था। आगे देखते हैं आयंगर व्यवस्था। प्रशासन को सुचारू रूप से संचालित करने के लिए प्रत्येक ग्राम एवं स्वतंत्र इकाई के रूप में संगठित किया गया था। इन ग्रामीण इकाइयों पर शासन हेतु बारह प्रशासकीय अधिकारी की नियुक्ति की जाती थी, जिनको सामूहिक रूप से आयंगर कहा जाता था। प्रशासन को सुचारू रूप से संचालित करने के लिए प्रत्येक ग्राम एक स्वतंत्र इकाई के रूप में संगठित किया जाता था। प्रशासन को अच्छे से चलाने के लिए प्रत्येक ग्राम में एक स्वतंत्र इकाई का गठन किया जाता। इकाई मतलब समझते हैं ना, एक यूनिटी, एक ग्रुप का गठन किया जाता था, है ना, इकाई के रूप में संगठित किया जाता था। इन ग्रामीण इकाइयों पर शासन हेतु बारह प्रशासनिक प्रशासनिक अधिकारियों की नियुक्ति की जाती थी। इन गांवों पर क्या किया जाता था, इकाई के बाद बारह प्रशासनिक इकाई का गठन किया जाता था। बारह प्रशासनिक इकाई की गठन किया जाता था। इस सामूहिक रूप से इसे क्या, इस पूरा अगर एक साथ जोड़ दें तो ये क्या कहलाता था, आयंगर व्यवस्था। आपको ये प्रश्न आ सकता है कि बताइए आयंगर व्यवस्था इनमें से किस नगर में प्रचलित था।
किस एरिया में प्रचलित था तो आप बता सकते हैं विजयनगर साम्राज्य के अंदर, है ना। इनकी सेनाओं के बदले सरकार इन्हें पूर्णतः लगान युक्त या कर मुक्त भूमि प्रदान करती थी। और इसके जो सेना हुआ करते थे इसके अंदर, उन सेना को फ्री में भूमि दिया करता था जिसपे कोई कर यानी कोई टैक्स नहीं देना होता था। इनका पद अनुवांशिक होता था। इनका पद क्या होता था? अनुवांशिक मतलब समझते हैं, हाँ, उनके पिताजी अगर अभी सेना में है तो उनके पिताजी के बाद उसका पुत्र सेना में आएगा, फिर उसका पुत्र सेना में आएगा, यानी इनका जो पद हुआ करता था वो क्या हुआ करता था? अनुवांशिक हुआ करता था। आगे देखते हैं विजयनगर आने वाले प्रमुख विदेशी यात्री। विजयनगर जो आए यात्री वो कौन कौन यात्री और कब आए और किनके शासनकाल में आए हैं। सबसे पहले जानेंगे निकोलो कॉन्टी, इसको पीछे पढ़ाए हैं। निकोलो कॉन्टी इटली का यात्री था जो 1420 ईस्वी में हाँ देवराय प्रथम के शासनकाल में आया, है ना। विजयनगर साम्राज्य में आने वाले विदेशियों का जो क्रम है, सबसे पहले कौन आए थे? निकोलो कॉन्टी। ये कहाँ से आए थे? इटली से। 1420 ईस्वी में आए थे और किनके दरबार में आया था? देवराय प्रथम के दरबार में ये भारत विजयनगर साम्राज्य के अंदर आए थे। दूसरा देखिए अब्दुल रज्जाक। अब्दुल रज्जाक ये कहाँ से आए थे? फारस से आए थे। 1442 में आए थे देवराय द्वितीय के शासनकाल में। तीसरी बार जानेंगे नुनीज, जो पुर्तगाल का एक व्यक्ति था नुनीज, जो 1535 ईस्वी में अच्युत राय के दरबार में आए थे। नुनीज किनके दरबार में आए थे? अच्युत राय के दरबार में 1435 ईस्वी में भारत आए थे। कहाँ से आए थे? पुर्तगाल से। ये किस देश से आए थे? पुर्तगाल। आगे देखिए डोमिंग पायस। डोमिंग पायस जो है 1515 ईस्वी में कृष्ण देव राय के दरबार में आए थे। 1515 ईस्वी में कृष्ण देव राय के दरबार में वो भारत आए थे। और उसके बाद है बारबोसा। बारबोसा जो है ये पुर्तगाल का यात्री था जो 1515 और 16 में कृष्ण देव राय के दरबार में भारत आए थे। आगे देखते हैं कर्णिक नामक आयंगर के पास जमीन के क्रय विक्रय से संबंधित समस्त दस्तावेज होते थे। हाँ, विजयनगर साम्राज्य के अंदर ही एक पोस्ट था जिसका नाम है कर्णिक, जिसका क्या नाम है? विजयनगर साम्राज्य के अंदर एक पोस्ट हुआ करता था जिसका नाम है कर्णिक। कर्णिक का क्या काम था? विजयनगर साम्राज्य में जितने भी भूमि हुआ करते थे और उस भूमि का जितने भी दस्तावेज है, है ना, क्रय विक्रय का जो दस्तावेज मतलब कि पेपर जो हुआ करता था वो किनके पास जमा हुआ करता था? कर्णिक के पास। समझ में आया? विजयनगर साम्राज्य के अंदर भूमि का दस्तावेज रखने का अधिकार किनके पास था?
कर्णिक के पास। आगे देखिए, विजयनगर साम्राज्य की आय का सबसे बड़ा स्रोत था लगान। विजयनगर साम्राज्य में सबसे आय का जो सबसे बड़ा स्रोत था वो क्या था? लगान। लगान से ही सबसे अधिक पैसा आता था। भू राजस्व की दर कितना था? उपज का एक बटा छठा भाग, यानी कि वहां पर जो किसानों से लिया जाता था जितना उपज हुआ उसमें से छह भाग लगा के एक भाग किसानों को, सॉरी उनको शासक को, राजा को दे दीजिए, है ना। एक बटा छठा भाग उपज का था। देखिए, विवाह कर वर वधु कर दोनों से लिया जाता था। विवाह कर जो है वर वधु दोनों से लिया जाता था। विवाह जिस समय शादी होगा तो शादी के समय, समय में वर और कन्या दोनों से टैक्स लिया जाता था। विधवा से विवाह करने पर इस कर से मुक्त था। अगर विधवा कोई है और वो फिर से दोबारा शादी कर रही है तो उनको टैक्स नहीं देना होता था, उनको टैक्स फ्री था। विधवा को कोई टैक्स नहीं देना था। वो फिर से अगर शादी करना चाह रही है और शादी हो रहा है उनका तो उसके लिए कोई उसको टैक्स नहीं देना होता था। ये विजयनगर साम्राज्य की बात है। उम्बली ग्राम में विशेष सेवाओं के बदले दी जाने वाली लगान मुक्त भूमि की भूमि धारण पद्धति थी। आगे है रत कोगड़े, युद्ध में शौर्य का प्रदर्शन करने वाले मृत लोगों के परिवार को दी गई भूमि को कहा जाता था। रत कोगड़े, ये रत कोगड़े क्या है? रत कोगड़े है विजयनगर साम्राज्य में अगर कोई सैनिक के पद पे है और युद्ध करते समय अगर वो शहीद हो गए तो उनके परिवार को भूमि दी जाती थी। उनके परिवार की देखभाल करने के लिए, जीवन यापन करने के लिए क्या दिया जाता था? भूमि। उसी भूमि को क्या कहा जाता था? रक्त कोगड़े। रक्त कोगड़े। विजयनगर साम्राज्य के अंदर रक्त कोगड़े क्या है? विजयनगर साम्राज्य के अंदर रक्त कोगड़े क्या है? तो रक्त कोगड़े है विजयनगर साम्राज्य में जो सैनिक हुआ करते थे और वो सैनिक अगर युद्ध में शहीद हो गए तो उनके परिवार को भूमि दिया जाता था, जीवन यापन करने के लिए भूमि दिया जाता था। इसी भूमि को क्या कहते हैं? रक्त कोगड़े। समझ में आया? विजयनगर साम्राज्य के अंदर रक्त कोगड़े क्या है? विजयनगर साम्राज्य के अंदर रक्त कोगड़े क्या है? तो ध्यान रखेंगे, रक्त कोगड़े वहां पर विजयनगर साम्राज्य के अंदर जो भी सैनिक कार्य कर रहे हैं और वो सैनिक युद्ध करते समय अगर शहीद हो जाते हैं तो उनको एक भूमि प्रदान की जाती है उनके फैमिली वाले को, ताकि वो उस भूमि के माध्यम से अपने जीवन यापन कर सके। इसी भूमि को क्या कहा जाता था? रक्त कोगड़े। समझ में आया? आगे देखते हैं, कुट्टागी। कुट्टागी ब्राह्मण मंदिर या बड़े भू स्वामी जो स्वयं कृषि नहीं करते थे, किसानों को पट्टे पर भूमि देते थे, ऐसी भूमि को कुट्टागी कहा जाता था। कुट्टागी क्या हुआ? नीचे कुट्टागी क्या हुआ? कुट्टागी हुआ बड़े बड़े किसान जो किसान जो अपने किसान खुद से खेती नहीं कर पा कर, करते थे और वो भूमि किसी और को देते थे कि आप इस खेत को कीजिए और उसके बदले आप हमको हाँ कर दीजिएगा। उसी उसी भूमि को क्या कहता कहलाता था? कट्टागी, कुट्टागी। वे कृषक मजदूर जो भूमि का क्रय विक्रय के साथ हस्तांतरित हो जाते थे, कुदी कहलाते थे। जो इस समय जो भूमि का क्रय विक्रय कर, कर, करते थे उसे क्या कहते थे? कुदी। आगे देखिए, विजयनगर के सैन्य विभाग कदाचार कहलाता था तथा इस विभाग का उच्च अधिकारी दंड नायक या सेना नायक होता था। टकसाल विभाग का जोरी खाना कहा जाता था। टकसाल विभाग को क्या कहा जाता था? जोरी खाना। टकसाल क्या होता है? जहां पर कि सिक्के रुपये को जमा करके सुरक्षित रखा जाए उसी को क्या कहा जाता है? टकसाल। टकसाल विभाग को क्या कहा जाता था? जोरी खाना। चेट क्या दिया है? चेट्टियों की तरह व्यापार में निपुण दस्तकार वर्ग के लोगों को वीर पंजाल कहा जाता था। आगे उत्तर भारत में से दक्षिण भारत में आकर बसे लोगों को बड़वा कहा जाता था। उत्तर भारत से जो दक्षिण भारत में आके बस गया उसे क्या कहते थे? बड़वा। दक्षिण भारत में जो लोग उत्तर भारत से आके बस गए उसे क्या कहा गया? बड़वा। विजयनगर में दास प्रथा प्रचलित थी। मनुष्यों के कर विक्रय को वेशवग कहा जाता था। यहाँ पर मनुष्य के भी क्रय विक्रय होता था। अब मनुष्य के क्रय विक्रय को क्या कहा जाता था? वेशवग। मंदिरों में रहने वाले स्त्रियों को देवदासी कहा जाता था। इस समय मंदिर में जो स्त्रियां रहती थी उसे क्या कहा जाता था? देवदासी। इनको आजीविका के लिए भूमि की या नियमित वेतन दिया जाता था। इनको आजीविका यानी कि अपने जीवन यापन करने के लिए हाँ भूमि दिया जाता था या नियमित वेतन दिया जाता था। या तो भूमि दिया जाता था या नियमित वेतन दिया जाता था। विजयनगर राज्य में कल्याण मंडप की रचना मंदिर निर्माण के लिए विशिष्ट अभिलक्षण है। विजयनगर की मुद्रा पेगोंडा तथा बहमनी राज्य की मुद्रा हून थी। ये विजयनगर साम्राज्य से कुछ महत्वपूर्ण जानकारी।